आज हम लोग बनाएंगे एकदम रेस्टोरेंट जैसा alu tikka masala. ये खाने में बहुत ही मज़ेदार है। इसको आप चाहे तो रोटी, पराठा, pulao, राइस के साथ खा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं इसको। एक बॉल में हम ले रहे हैं टू टेबलस्पून दही, वन टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर। आप चाहे तो इसके जगह पे वन टेबलस्पून बेसन भी यूज़ कर सकते हैं। और देंगे हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। दे रहे हैं वन फोर टी स्पून हल्दी powder, salt to taste, one third teaspoon जीरा पाउडर, वन थर्ड टीस्पून धनिया पाउडर। सारे चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। एक चीज़ मैं यहाँ पे बता दूँ कि दही को यहाँ पे यूज़ करने से पहले मैं एक स्टेनर में रख के पानी को निचोड़ लिए थे। मैरिनेशन के लिए इसमें जितना कम पानी रहेगा उतना अच्छा होगा। और अब हम यहाँ पे एक मीडियम साइज़ प्याज की लेयर्स को ऐसे अलग करके कट कर लिया है और लिया है एक लार्ज साइज़ कैप्सिकम। डाल देंगे इसमें। तीन मीडियम साइज़ आलू को हम ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में काट लिया है। इससे ज़्यादा बड़ा ना रखें, देन आलू सॉफ्ट होने में ज़्यादा टाइम लग जाएगा। डाल देते हैं इसको भी। बहुत अच्छे से मिलाएंगे, चाहे तो आप हाथों से भी इसको मिला सकते हैं। देन ये बहुत ही इजीली मिक्स हो जाएगा। ऐसे इसको मिलाएं ताकि सारे आलू, कैप्सिकम, प्याज के ऊपर एक हल्का सा मसाला की लेयर आ जाए। देन हम इसको कवर करके हाफ एन आवर के लिए रख देंगे। इसके बीच में हम एक पेस्ट तैयार करेंगे, तो इसके लिए वन टेबलस्पून ऑयल अच्छे से गर्म करके डाल दिया है। एक मीडियम साइज रफली चॉप्ड प्याज, एक इंच अदरक, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, टू टेबलस्पून काजू। देन इसको हम लो टू मीडियम फ्लेम में तीन से चार मिनट के लिए हल्का सा फ्राई करेंगे। देखिए ये हल्का सा फ्राई हो गया है, तो अभी हम गैस ऑफ करके इसको ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद एक मिक्सर जार में हम इसको निकाल लेंगे और डाल देंगे तीन medium size chop tomato. Then इसको हम एकदम स्मूथ करके ब्लेंड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार है। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। आलू को शैलो फ्राई करने के लिए हम तवा पे वन टेबलस्पून ऑयल अच्छे से गरम कर रहे हैं। ऑयल गरम होने के बाद हम तवा पे फटाफट डाल देंगे मैरिनेटेड आलू, प्याज और कैप्सिकम और इसको हम एक से डेढ़ मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम में ऐसे ही छोड़ देंगे। एक से डेढ़ मिनट बाद हम सारे आलू को पलट देंगे और फिर से एक मिनट के लिए हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे फ्राई होने के लिए। एक से डेढ़ मिनट के गैप में हम इसको कंटिन्यूअसली पलटते रहेंगे, यानी कि ऐसे ही चारों साइड से हम सारे आलू को अच्छे से फ्राई करेंगे।
तो आप देख सकते हैं कि सारे आलू अच्छे से फ्राई हो गया है और इसका कलर चेंज होके ब्राउन कलर भी आ गया है। तो अभी हम इसको तवा से निकाल लेंगे। ध्यान में रखिए कि आलू ऐसे अच्छे से फ्राई करना है ताकि इसका कलर चेंज होके हल्का सा ऐसे ब्राउन जैसा आ जाए। देन ये tikka masala खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो अब हम करी बनाएंगे तो उसके लिए छः से सात टेबलस्पून ऑयल अच्छे से गर्म करके डाल देंगे हम लोगों का बनाया हुआ पेस्ट। मैं यहाँ पे ज़्यादा ऑयल यूज़ कर रही हूँ रेस्टोरेंट जैसा लुक्स देने के लिए। अगर आप चाहें तो इसको कम ऑयल में घर में बनाइए, उससे भी ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। दो से तीन मिनट के लिए हम इसको लो फ्लेम में भून लेंगे। उसके बाद हम इसमें दे रहे हैं हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन फोर टी स्पून हल्दी powder, one teaspoon red chilli powder, salt to taste, one teaspoon tandoori masala. इससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। और हम लोगों का मैरिनेट किया हुआ बैटर जो थोड़ा सा रह गया था वो भी इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स करके तीन से चार मिनट लो फ्लेम में हम इसको कंटिन्यूअसली भूनते रहेंगे। जब मसाला पूरा पक जाए तब हम इसमें डाल देंगे हम लोगों का शैलो फ्राई किया हुआ आलू, कैप्सिकम और प्याज, और इसको मिला के जस्ट एक मिनट हम इसको ऐसे ही चलाते रहेंगे। उसके बाद हम इसमें देंगे टू थर्ड कप पानी। आपको जितना ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से आप पानी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सॉरी, पानी को कम ना करें क्योंकि आलू को सॉफ्ट होने में थोड़ा सा पानी चाहिए। आप पानी का क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं बट कम ना करें। देंगे वन फोर टीस्पून गरम मसाला पाउडर। मिक्स करके कवर कर देंगे और आलू को सॉफ्ट होने तक हम इसको लो फ्लेम में पका लेंगे। ऑलमोस्ट बारह से पंद्रह मिनट बाद हम ढक्कन को खोल रहे हैं। देंगे वन टीस्पून कसूरी मेथी और मिला लेंगे। ढक्कन बंद करके पकाने के टाइम में हम दो से तीन बार ढक्कन खोल के मिला लिए थे ताकि ग्रेवी नीचे ना लगे। तो ये हो गया है। देखिए आलू भी पूरा सॉफ्ट हो गया है। तो हम यहाँ पे गैस ऑफ कर देंगे। तो चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। आप चाहें तो इसको रोटी, पराठा, pulao, राइस के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। बट आप थोड़ा सा ऑयल कम यूज़ करके बनाइए और हेल्दी रहिए। अगर मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ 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 लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अभी हम इसको गार्निश कर लेंगे फ्रेश क्रीम के साथ, जो पूरा ऑप्शनल है। तो चलिए फिर से आपसे मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए एंजॉय your day.